नमस्कार दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं एक electrical इक्विपमेंट का प्लग है जिसको हम लोग Top भी बोलते हैं, ठीक है। ये मेरे पास एक वाटर हीटर है, पानी गर्म करने वाला, ठीक है, उसका ये प्लग है। तो इस प्लग में एक चीज़ आप लोग ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे ऊपर में जो रहता है ना, जो पिन, ये थोड़ा सा मोटा होता है। जैसे कि बेसिकली जो है यहाँ पे देखिए एक लाइन है, ये मेन हम लोग का जो फेज है लाइन, और यहाँ पे देख सकते हैं एन लिखा है, ये न्यूट्रल है, तो मेन लाइन और न्यूट्रल नीचे दो है। लाइन और जो न्यूट्रल है छोटा है, और जो हम लोग का जो अर्थिंग है ये थोड़ा सा इससे लॉन्ग है और ये मोटा भी है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ये पतला है और ये मोटा और लॉन्ग है। तो ऐसा क्यों रहता है, तो इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे कि ऐसा क्यों रहता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स बेसिकली आप लोगों को पता होगा जो हम लोग अर्थिंग यूज करते हैं, बेसिकली अर्थिंग हम लोग शॉक से बचने के लिए करते हैं। घर में हम लोग अर्थिंग करते हैं, इंडस्ट्री लेवल पे अर्थिंग किया जाता है। और जो अर्थिंग का जो रेजिस्टेंस वैल्यू हम लोग क्या करते हैं, जितना कम हो सके उतना करते हैं। बेसिकली जीरो पॉइंट फाइव रहना चाहिए, तो जितना भी कम हो सके रेजिस्टेंस उतना हम लोग कम अर्थ, अर्थ वैल्यू करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों फर्स्ट पॉइंट ये जानते हैं कि ये लॉन्ग क्यों रहता है। यहाँ पे देख सकते हैं, मान लेते हैं ये वाला किसी भी एक electrical इक्विपमेंट है, तो जो अर्थिंग वाला जो क्या है ना, इसका बॉडी के साथ डायरेक्ट ऐसे कनेक्ट होता है, और फेज है इसका जो टर्मिनल होगा, जो फेज न्यूट्रल है बॉडी के साथ नहीं रहता है, ये डायरेक्ट फेज है और ये न्यूट्रल है, और जो अर्थिंग है इसका बॉडी के साथ कनेक्ट होकर आएगा, ठीक है। तो ये हम लोग का ये प्लग हो गया जो कि Top है, और यहाँ पे देख सकते हैं सॉकेट है, ठीक है। तो दोस्तों जब हम लोग इस प्लग को अंदर पे घुसाएंगे, ये सॉकेट है और सॉकेट के अंदर से यहाँ पे भी इसको अर्थिंग किया जाता है, ठीक है। आप लोगों को पता होगा कि होम वायरिंग कैसे किया जाता है। तो पहले क्या होगा देखिए, जब हम लोग इसको अंदर घुसाएंगे सॉकेट के अंदर, तो सबसे पहले हम लोग का जो ये लॉन्ग वाला जो पिन है ये पहले जाएगा सॉकेट के अंदर पे, ठीक है। उसके बाद जाके हम लोग का जो नीचे दो है नीचे जाएगा। तो जो अर्थिंग वाला पिन है पहले जाके अर्थिंग अर्थिंग कॉन्टैक्ट से टच हो जाएगा, उसके बाद लाइन और न्यूट्रल जाके टच होगा। तो पहले जाके जब टच होता है तब से ये जो हम लोग electrical जो इक्विपमेंट है इसको अर्थिंग प्रोवाइड हो जाता है। सबसे पहले इसको अर्थिंग मिल जाएगा। अगर इसके अंदर में मान लेते हैं जो फेज है बॉडी के साथ टच है, कुछ भी यहाँ पे अंदर से कोई शॉर्ट सर्किट ये खराब है, तो उ, उ, तो उस टाइम पे अगर कोई यहाँ पे आदमी जाके अगर इसको टच करेगा ना, तो इसको बहुत शॉक लग सकता है, ठीक है। तो इसलिए जब हम लोग इसको घुसा रहे हैं तो एट ए टाइम उस टाइम पे आके कोई इसको टच करके खड़ा है तो हम लोग घुसा दिए हैं। अगर हम लोग को जो लाइन और न्यूट्रल अगर पहले जाएगा तो उसी टाइम अगर यहाँ पे कोई आके खड़ा है तो इसको शॉक लगेगा ना, गारंटी इसको शॉक ही लगेगा। तो इससे पहले क्या है कि हम लोग का जो earthing pin जो क्या है कि earthing pin जाके पहले अर्थ के साथ टच हो जाएगा, तो क्या है इसको पहले से अर्थिंग मिल गया, तो उस टाइम पे आके कोई यहाँ पे टच करके बैठा है, उसके बाद जाके पावर जाएगा तो इसको शॉक नहीं लगेगा, क्योंकि इसको ऑलरेडी पहले से अर्थिंग प्रोवाइड हो गया है। तो एक ही कारण बनता है कि इसको लॉन्ग देने का ये मतलब रीजन है, ठीक है, इसलिए इसको लॉन्ग दिया जाता है, ओके। एंड आपका सेकेंड रीजन क्या है कि इसको मोटा देने का कारण क्या है। तो ये लॉन्ग तो है ठीक है, क्योंकि लॉन्ग है, पहले हम लोग इसको घुसाएंगे, ये जाकर अर्थिंग में टच होगा, उसके बाद जाके लाइन और न्यूट्रल टच होगा, तो पहले से इसको अर्थिंग मिल जाएगा, तो इक्विपमेंट सेफ रहेगा, जो आदमी जाकर इसको टच करेगा वो भी सेफ रहेगा, इसलिए इसको लॉन्ग दिया जाता है। इसको मोटा किस लिए दिया जाता है, आप लोग देखे होंगे दोस्तों, अगर हम लोग कोई भी electrical मोटर वगैरह कुछ चलाने के लिए, किसी भी electrical आया इक्विपमेंट को चलाने के लिए जब हम लोग cable सिलेक्शन करते हैं, अगर बहुत ही हैवी इक्विपमेंट होगा तो उसके लिए हम लोग मोटा cable सिलेक्शन करते हैं, थोड़ा सा मोटा टाइप, ठीक है। अगर थोड़ा सा कम है जिसमें करंट कम फ्लो होगा तो उसमें हम लोग पतला वाला सिलेक्शन करते हैं cable, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे पतला है, एक मोटा है। तो जो है ना इसके अंदर में ना क्या है, रेजिस्टेंस रहता है। जहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, जहाँ पे रेजिस्टेंस ज़्यादा है वहाँ पे क्या है ना, करंट का जो फ्लो है वो थोड़ा सा कम होता है, ठीक है। करंट को ये चाहिए कि करंट का उसका रूल ऐसा है कि भाई उसको जहाँ पे कम रेजिस्टेंस मिलेगा तो वो उसी साइड से ही जाएगा, ठीक है। मान लेते हैं ये आपके पास दो रोड है, ये वाला रोड ऐसे मतलब पूरा उबर खाबर कीचड़ ऐसा है, ऐसा है, उबर खाबर कीचड़ पूरा एकदम बहुत ही खराब रोड ये वाला, ठीक है। और ये वाला जो रोड है बहुत ही अच्छा है, तो आप यहाँ पे खड़े हैं, ठीक है, आप यहाँ पे खड़े हैं, आप कौन सा रोड से जाइएगा? आपको ये वाला रोड से ही जाएंगे ना कि जो वाला रोड अच्छा है इससे तो नहीं जाएंगे। तो करंट का भी नियम ऐसा है कि जहाँ से उसको मतलब रेजिस्टेंस हाई मिलता है वो वहाँ से बहुत ही कम फ्लो होता है, मतलब वहाँ से फ्लो नहीं होगा। अगर जहाँ पे उसका रेजिस्टेंस कम मिलता है तो वहाँ से बहुत ही जल्दी फ्लो हो जाता है, ठीक है। तो cable में ऐसा है, जो पतला cable रहता है ना दोस्तों, वहाँ पे क्या होता है कि रेजिस्टेंस हाई होता है, और जहाँ पे मोटा cable होता है वहाँ पे रेजिस्टेंस कम होता है। और करंट कहाँ से फ्लो होगा, अगर करंट यहाँ पे है, यहाँ पे करंट आके खड़ा है, उसको रेजिस्टेंस यहाँ इस ये जो मोटा cable है इससे इसको कम मिल रहा है तो वो यहाँ से जाएगा, यहाँ से नहीं जाएगा, ठीक है। तो क्या है कि ये जो इक्विपमेंट है, ठीक है, मान लेते हैं वाला खराब पड़ा हुआ है, इसके अंदर यहाँ पे कुछ टच हो गया बॉडी के साथ, तो जब हम लोग इसको अंदर में सॉकेट में डाल के ऑन करेंगे, ऑन करते ही इसका बॉडी में जो करंट फ्लो होगा ना, इसका बॉडी के थ्रू देखिए यहाँ पे अर्थ किया गया है कि यहाँ पे ये कनेक्ट हो जाएगा, अंदर आ जाएगा, तो यहाँ पे अर्थ किया गया है। तो अर्थ का रेजिस्टेंस कितना होता है, 0.5 होता है, अगर हम इतना मेंटेन करें, इतना मेंटेन किया जाता है, ठीक है। अर्थ का रेजिस्टेंस बहुत ही कम होता है, तो कम होते ही क्या होगा कि वहां से वो करंट क्या है, टोटल जो फॉल्टी जो करंट रहेगा वो ग्राउंड हो जाएगा, ओके। तो अगर इसको हम लोग पतला दे देंगे ना तो यहाँ से क्या होगा कि करंट फ्लो होने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा इसको, तो इसलिए इसको मोटा दिया जाता है कि जब ये cable मोटा होगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं दो cable है, अगर ये cable मोटा है तो रेजिस्टेंस कम होगा, करंट फ्लो अच्छा होगा। और क्या है, ये जो पतला cable यहाँ पे देख सकते हैं, इसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, इसका जो करंट फ्लो बहुत ही कम होगा। तो दोस्तों इसलिए ये जो प्लग है, जो Top है, इसको थोड़ा सा लॉन्ग किया जाता है और इसको मोटा किया जाता है।
जैसे कि दोस्तों इस जो Top है, Top का जो earthing pin है, earthing pin मोटा होने का और एक कारण है। क्या कारण है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं सॉकेट है, सॉकेट में एक साइड में लाइन रहता है, न्यूट्रल रहता है, ऊपर में ये यहाँ पे हम लोग का अर्थिंग है। तो बेसिकली हम लोग ऐसे घुसाते हैं, ठीक है। तो जिसको थोड़ा सा थोड़ा तो जिन लोगों को थोड़ा बहुत electrical का नॉलेज है वो लोग तो ऐसे नॉर्मली ऐसे घुसाएगा, इक्विपमेंट को ऑन करेगा। बहुत सारे ऐसे भी लोग होता है कि जिन लोगों को electrical में कुछ नॉलेज है ही नहीं, उसको बस उन लोगों को घुसाना है, ऑन करना है, तो क्या कर सकता है वो लोग इसमें भी घुसा सकता है, ठीक है। अगर गलती से यहाँ पे घुसा दिया, ऑन कर दिया, ऑन करने के बाद क्या होगा कि यहाँ से जो अर्थिंग जा रहा है तो डायरेक्ट बॉडी के साथ कनेक्ट है, जो भी इक्विपमेंट रहेगा तो वो डायरेक्ट शॉर्ट हो सकता है। उस टाइम पे अगर कोई टच करेगा तो उसको शॉक लग सकता है। तो इसलिए इसको भी मोटा दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पे या यहाँ पे कोई गलती से घुसा ना दे। एग्जैक्टली जिसका इसका जो सेटअप है, ऊपर में मोटा है, नीचे में ये जो होल है ये पतला है, तो एग्जैक्टली ऐसे जाना चाहिए। तो earthing pin ये मोटा देने का ये और एक रीज़न है।
I hope दोस्तों आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि ये Top में जो अर्थिंग का जो है इसको मोटा और लॉन्ग क्यों किया जाता है। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू.